हांच。may खुलोव्स टूदेंट्स wnैक太ुम टू माइ यूट्यूब चैनल अगर मेरे चैनल पर नहीं है और आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर जी साथ जाते बैल आइकन पर प्रेस कर लीजिए जिससे मेरे चैनल के सभी नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहेंगे और मैंने अपने चैनल पर प्लेलिस्ट क्रेट कर दिया है जिसमें आपको सभी प्रिवियस एर कॉर्शन पेपर और करना रहता है कोशन नुमर फॉट देख लिए कॉशन अबर पूछा हुआ है लिस्ट तैपस ऑफ पेइन अपको तो मार्ग में लेज्डाउन करने है बीनुम्बर की ऑप्शन में पूछा हुआ है राइट दफेटर इंफ्लेंजिंग कंफ़र्ट कौन कौन से फेक्टर ने ज Q2 देख लिए, Q2 के A नमबर पर पुछा हुआ है, Explain Heat Production and Heat Loss Mechanism, 5 Marks में आपको लिखना है, B नमबर के Option पुछा हुआ है, Write the Purpose of Documentation, 5 Marks में आपको Documentation के Purpose लिखना है, C नमबर पर पुछा हुआ है, Nurse's Responsibility in Careing of Unconscious Patient, 5 Marks में आपको ये Q2 करना है, Q3 के A नमबर पर पुछा हुआ ह Data Assessment, 5 Marks में पुछा हुआ है, B नमबर पर पुछा हुआ है, Enumerate the Indication of Nezogastric Feeding, 5 Marks में आपको ये अटेम्ट करना है, Q4 में पुछा हुआ है, A नमबर के Option में, Principle of Bread Making, 5 Marks में, B नमबर पर पुछा हुआ है, Enlist the Types of Biomedical Waste and its Hazard, 5 Marks में, Q5 में शॉटनोट पुछे हुए है, कि यनि 5, किसी 5 short note को आपको अटाइम करना है, यहाँ पर 6 short note पुछे गाए है, First लेक लीजे, Steps of Nursing Process, B नमबर पर Death and Grieving, C नमबर पर पुछा हुआ है, Health Belief Model, D नमबर पर पुछा हुआ है, Code of Ethics, E नमबर पर पुछा हुआ है, CPR, F नमबर पर पुछा हुआ है, Care of Unit After Discharge, यह 5 marks का एक question है, Total 20 marks की questions रहेंगे, Total 75 marks का question paper है, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करिए, अपने friends के साथ share करिए, और यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए Thank you